Hello dear students, welcome in the 10th standard English Kumarbharti. और आज हम देखने जा रहे हैं एक बहुत ही अच्छी कविता। नो, बहुत ही अच्छी है इसलिए भी है क्योंकि जिस आ, शख्स ने इस कविता को लिखा है, his name was William Shakespeare. ऐसा कोई नहीं है जो English language और लिटरेचर पढ़ता हो और उसे विलियम Shakespeare का नाम नहीं पता हो। So every one of you must know the name of William Shakespeare as such. William Shakespeare इतने महान थे कि इनकी जो जन्मतिथि है, means the birth date of William Shakespeare is celebrated across the world as the English language day के तौर पर इसे मनाया जाता है। And also he is called as a bard of Avon. No means आप समझ सकते हो कि विलियम Shakespeare को इतनी महानता क्यों मिली, क्योंकि उन्होंने सिर्फ ड्रामाज नहीं लिखे, उन्होंने सिर्फ सॉनेट्स नहीं लिखे, बल्कि सॉनेट्स और ड्रामा लिखते हुए उन्होंने बहुत सारे अंग्रेजी शब्दों को जन्म दिया है। A new English words he invented, we can say. So he became means और he is called the father of English as such. तो इसीलिए आज जो हम देखने जा रहे हैं विलियम Shakespeare ने लिखी हुई जो ड्रामा थी, उस ड्रामा में से लिया गया एक शॉर्ट पोएम थी जिसका नाम था, एक्सक्यूज मी, मैं आपको बताने जा रहा हूँ, जिसका नाम था all the world is a stage. This is a very philosophical poem, लेकिन क्योंकि आप सिर्फ और सिर्फ टेंथ स्टैंडर्ड में हो और आपकी जो स्टडीज़ है वो बहुत ज़्यादातर आपकी पढ़ाई के लिए है, इसलिए आज जो हम ये लेक्चर देखने जा रहे हैं, इस लेक्चर में बहुत ही खास तरीके से आप परमानेंटली इस कविता को समझ जाओगे। कैसे हम देखते हैं, let us begin with the poem all the world is a stage as such. और इसमें हम देखते हैं कि this is a stage of the world, ये पूरी दुनिया का एक स्टेज है और हम सिर्फ एक्टर्स हैं। No, so the beginning of the poem is with this, that the all world is a stage. ये पूरी दुनिया एक स्टेज है और इस स्टेज पर हम, आप और मैं, हम सिर्फ एक्टर्स हैं। और यहाँ पर एंट्रेंसेस हैं और एग्जिट्स भी हैं आने जाने के लिए। आपको पता होगा कि ड्रामा में जब ड्रामा होता है, इनेक्ट किया जाता है, so where the drama is actually enacted there on the stage, so there are the entries and the Exist, both the things are entrances and the exit. और विंग होती है एक तरह की, जिसमें कैरेक्टर जो होते हैं वो स्टेज पर आते हैं, फिर विंग में से फिर अपने जगह पर जाते हैं, फिर एंट्री लेते हैं, फिर एग्जिट ले, लेते हैं। ये सिलसिला जारी रहता है। But this is not the part of your study today. आज हम देखने जाएंगे द पोएम। नो, तो इसमें सेवन स्टेजेस। सो Shakespeare कहता है कि हमारी ज़िंदगी की सात स्टेजेस होती हैं और इन सात स्टेजेस में हम जीते हैं। So the very first stage of ours is stage one is the infant. हम क्या होते हैं सबसे पहले? हम एक छोटे से बालक होते हैं, पैदा होते हैं। So that is an infant. No, जो हमारी means as soon as you are born you are called as an infant. आप जैसे पैदा होते हो तो इसको हम इन्फेंट कहते हैं। अब इस कविता को समझने का एक खास तरीका है। इस कविता में आपको सिर्फ क्या देखना है, स्टेज कौन सी है, विच इज अ स्टेज, एक बात, और दूसरी बात इसके साथ देखनी है व्हाट आर द एक्शंस। इस स्टेज में हम क्या करते हैं और हम कैसे होते हैं। नो, हमारी qualities and the actions, the two things are taken into consideration at the time we think of a stage. तो स्टेज वन में हम क्या है, एक छोटे से बालक है, इन्फेंट है। और जब हम इन्फेंट है तो हम क्या करते हैं, mewling, crying and puking in the nurse's arm. कविता में दिया गया है, अगर आप कविता को उठा के देखेंगे, मैंने पहले ही कहा था कि अगर आप इस कविता को इस ढंग से समझ, समझते हो तो आप हमेशा के लिए इस कविता को समझ जाओगे। This is so simple for you. और इसीलिए जब हम, आ, छोटे होते हैं, पैदा होते हैं, तो हम क्या करते हैं, we cry, we mewl and we puke. No, crying, mewling and puking in the nurse's arm. मैं जल्दी जल्दी लूंगा बिकॉज, uh, द फिलोसॉफिकल एस्पेक्ट, हम इस पर एक मिनट बात करने वाले हैं, इसलिए इन छोटी छोटी चीज़ों को हम जल्दी भगाएंगे। Second is the stage that कि हम क्या होते हैं, फिर सेकंड स्टेज में we are something, that is school boy. क्या होते हैं हम, स्कूल बॉय होते हैं। So here is a school boy. क्या कर रहा है वो, रो रहा है, उसको बिल्कुल भी स्कूल जाना अच्छा नहीं लगता। आप भी अगर अपनी चाइल्डहुड को थोड़ा सा, अब now you are not the, uh, kids, you are the teenagers now, लेकिन आप अगर आपकी फर्स्ट स्टैंडर्ड सेकंड स्टैंडर्ड के दिनों को याद करोगे, यू नो, तो आपको पता चलेगा कि you were not very much willing to go to the school. So क्या करते हैं स्कूल बॉय, स्कूल बॉयज क्या करते हैं, they are the winners, win, complain करते हैं, नो मीन्स अनविलिंग होते हैं, प्रिटेंड करते हो, प्रिटेंड करते हैं दैट आज मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, I am not well, I am ill, I have fever, there is headache and much more pretensions are given for not going to the school. School में नहीं जाना चाहते हैं इसलिए भी वो रोते हैं। No, and they go to the school as if a snail is walking.
जो स्नेल होती है ना, हम जिसे क्या कहते हैं, गोगल गाय कहते हैं, तो जैसे स्नेल चल रही हैं, इस तरीके से school boys they cry because they are very much unwilling to go to school, no. लेकिन एक बार अगर स्कूल में उनका मन लग गया, so they are very unwilling to be at home. एक बार अगर उनका स्कूल में मन लग जाता है तो फिर वो घर पर रहना नहीं पसंद करते। ये एक्चुअली क्या होता है इसको मैं फिर कभी आपको बताऊंगा। Next is a stage of a lover, you know. तीसरी स्टेज क्या है हमारी? Stage 3। Stage 3 is the stage of a lover. और लवर्स क्या करते हैं? दे आर वेरी दुखी आत्मा, दुखी आत्मा होते हैं वो। एक तो बहुत खुश रहेंगे, एक्साइटेड रहेंगे, या फिर अगर उनकी बिलवर्ड उनको छोड़कर चली जाती हैं तो फिर वो रोना धोना शुरू कर देते हैं। So what they do, they sigh like furnace. कैसे वो साई करते हैं? They simply sigh like furnace. Furnace बोले तो जो भट्टी होती है ना, भट्टी में पूरा कोयला भरा हुआ होता है और वो तप तपती रहती है हमेशा भट्टी। तो इसी तरीके से इनका दिल भी क्या होता है, इनका दिल भी तपते रेगिस्तान के जैसे बेचारा रोते रहता है। So that is called the sighing and singing the woeful ballads. क्या करते हैं? वूफुल बैलड्स को गाते रहते हैं। आपको पता होगा बहुत सारी, आ, फिल्मों में, यू नो, आ, एल्बम्स में इन बातों को देखते हैं। सो हाउ इज दैट कि मुझे बिल्कुल डिस्टर्ब मत करो, my heart is broken as such, my heart is totally broken and there is a tear, you know, sighing. Sighing का मतलब होता है साई, हे भगवान क्या हो गया मेरे साथ। So that is what the stage of a lover as such. Next हम स्टेज पर जाते हैं and we shall see the stage, a very responsible stage, stage 4, that is the stage of a soldier. और सोल्जर के स्टेज में क्या होता है, हमेशा झगड़े के लिए तैयार रहते हैं। No, they are always, they are very angry because of their physical exercise, always in the tension of, uh, war, always think in terms of enemy. So हमेशा झगड़े के मूड में रहते हैं। No, the soldiers are taken like this. और वो they are very angry. Soldier के साथ पंगा नहीं लेने का, they are very angry people. So the soldier you can see, no, the expression of the soldiers, very angry expressions, having a gun in a hand and ready to kill the enemy as such. So that is a soldier. Next is a stage we shall see, that is the judge. No promotion. Judge is supposed to be the middle-aged man who is rational, who is understanding, who is mature, who is wise, तो जज कुछ ऐसे होते हैं, काम होते हैं, वो शांत होते हैं, क्वाइट होते हैं। कितने ही जोर से वकील लोग झगड़ा करेंगे फिर भी जज को शांत रहना पड़ता है। वो सिर्फ क्या करते हैं, ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, इस तरीके से बात करते हैं। So the जजेस are suppose to be very calm and quiet as such. And then we shall go for a little old stage, not exactly the oldest stage, लेकिन एक और स्टेज आगे जब बढ़ जाते हैं हम अबव 50 पर्टिकुलरली, सो हम क्या होते हैं, फॉरगेटफुलनेस इज देयर, नो, भूलने लग जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं, no, a little meek, weak, and then forgetful हो बन जाते हैं, भूलने लग जाते हैं। There is a kind of an oblivion, भूलने की बीमारी शुरू हो जाती है। ओ my God, what has happened, क्या था मेरे दिमाग में। आपके जो मीन्स, दादाजी की उम्र के लोग, exactly, you know, but not too old, okay, not too old, बहुत ज़्यादा ओल्ड जब हो, हो जाते हैं तो that is the final stage of life. वो हमारी ज़िंदगी की सबसे आखिरी स्टेज होती है। And that stage we are going to see, that is the stage number 7. And then, then in the stage number 7 the oldest stage, that is called the final stage, आखिरी स्टेज होती है। इसके बाद आता है आपका मृत्यु, मौत आ जाती है, यू नो। तो कैसे हो जाते हैं, बिना दांत के, बिना हेयर के, hinge back, cannot, uh, uh, walk by themselves, हाथ में लकड़ी रहती है, stick, no, that way you can see the person. So these are the 7 stages of human life. अब आखिरी हिस्सा मैं आपको बताना चाह-, चाहूंगा कि Shakespeare ने इन 7 स्टेजेस को क्यों बताया, why Shakespeare has put before us all the 7 stages. So there was the thing कि इन 7 स्टेजेस में से हर कोई जाता है, चाहे आप कोई भी हो, whether you are a, a beggar or a king, whether you are a very common man or a prime minister, president, it doesn't make any difference. So far the 7 stages or the cycle of the 7 stages of life that is concerned, you know, इस साइकिल में से सबको एक बार जाना पड़ता है। Everyone has to go through this cycle. अब आपको ये इसलिए दी गई है कि आप किसी एक स्टेज में हो, राइट, और आप उस तरीके के एक्शंस करते हो। देखो, दिस इज, ये तो स्टेज आएगी, इन्फेंट हम रहेंगे, स्कूल बॉय भी हम अब रहेंगे ही, बट नॉट नेसेसरी कि आप लवर रहो, ओके, नॉट नेसेसरी। टीनेज में Shakespeare इस बात को जानते थे, यू नो, चाहे आपको प्यार हो कि ना हो, लेकिन, uh, there is a hormonal change in human life and so this lover stage is very deliberately taken. Then the soldier, soldier does not mean कि आप हर कोई सोल्जर बनेगा, वो Shakespeare के टाइम की बात है। Shakespeare के टाइम में हर कोई जो था वो, आ, राजाओं का ज़माना था, सरदारों का ज़माना था, इसलिए ज़्यादातर लोग सोल्जर बनना चाहते थे, लेकिन आज हम सोल्जर थोड़ी बनेंगे। Everybody will not become a soldier. तो आप जो कुछ भी बनेंगे, आपका करियर चुनेंगे। This is a career stage, no, this is a stage of our career. तो आपको करियर चुनना चाहिए and according to your career आपका बिहेवियर रहेगा, आपकी क्वालिटीज रहेगी। Then you become the promotion one, no, calm and quiet and rational and understanding person, a mature and a wise person in the form of a judge. अब हर कोई तो जज नहीं बनेगा, everybody will not become a judge. तो हम जो कुछ बनेंगे that is called the promotional thing. And then we after this हमारी बहुत सारी जिम्मेदारियां खत्म हो जाती है और हम थोड़े-थोड़े बुढ़ापे की तरफ जब जाना शुरू होता है तो उसके जो सिम्टम्स है, symptoms of our old age, that starts in this sixth age, sixth stage, and then there comes the seventh stage, that is sand tooth, दांत नहीं रहते हमको, sand ear, hunchback, quite uh, helpless as such and cannot move by ourselves. So these are the seven stages of human life and we are the characters. हम प्ले करते हैं हमारा रोल। अगर आप अपना रोल अच्छी तरीके से समझ लेते हो तो बहुत आसान हो जाता है आपके लिए सीखना। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना इसलिए ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो आएगी आपकी 1.5 की, not only of this sort but many different kind of videos जब हम देखेंगे English को लेकर तो आपको बड़ा मज़ा आ सकता है। So thank you very much.